सो, दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। एंड अगर मैं आपको एक क्वेश्चन पूछूं सिंपल सा कि 2021 में गेमिंग लैपटॉप में कौन बाजी मारने वाला है, Intel या AMD? सो आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, आपके दिमाग में डायरेक्ट आंसर आएगा yes of course AMD। But अगर मैं आपको ये क्वेश्चन पूछूं कि ultrathin notebooks की जहां तक बात आती है वहां पे कौन बाजी मारने वाला, मतलब अगर उस कैटेगरी में आज तक कोई मोनोपोली क्रिएट कर रहा था वो था Intel, लेकिन 2021 में यहाँ पे भी आपको चेंज देखने को मिलेगा जिसके बारे में हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। Well it is going to be very interesting video for those जो एक्चुअली में नोटबुक लेने का प्लान कर रहे हैं 2021 में। वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना एंड मैं मोबाइल में देखता रहूँगा because मैंने कुछ की पॉइंटर्स यहाँ पे नोट डाउन करके रखे हैं तो वो सारे कंप्लीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो वीडियो के साथ स्टार्ट करते हैं। AMD के CEO का ऐसा कहना है कि 2021 में AMD Ryzen 5000 series सबसे बेस्ट सीरीज रहने वाली है इन टर्म्स ऑफ प्रोसेसर, जब हम बात करते हैं best ultra thin and light weight notebooks की। Because <clears throat> उनका ऐसा कहना है कि जितनी भी आपकी day to day life, journal, office productivity applications रहती हैं या CPU extensive task जैसे कि video rendering, photo editing, 3D design, ये सारी चीज़ों में बहुत बढ़िया रिजल्ट सामने आए हैं when they have compared the chips with the Intel chips. AMD का पूरा प्लान है कि जो Intel ने आज तक सर पे एक ताज पहन रखा था in terms of you know market monopoly, वो उसको छीनने का, even in the case of ultra light book notebooks. तो अब बेसिकली होगा क्या, जो Ryzen 5000 mobile processor है they are based on Zen 3 architecture. सारे नहीं बट उसके जो मेजर फ्लैगशिप प्रोसेसर हैं वो सारे Zen 3 architecture based हैं। अब Zen 3 architecture based होने का मतलब है कि ज़्यादा पावर एफिशिएंसी, ज़्यादा बैटरी बैकअप एंड ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंसी। सो जब आपको ये सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन मिलेगा तो आपकी परफॉर्मेंस फॉर श्योर इंक्रीज होने वाली है। अब देखो 2020 में आपको 100 लैपटॉप्स ऐसे देखने को मिले थे जिनमें आपको Ryzen 4000 के चिपसेट्स देखने को मिले थे, बट इस बार 50% उसमें इंक्रीज है, तो यानी आपको 150 ऐसे लैपटॉप्स मिलेंगे डिफरेंट ब्रांड्स की तरफ से जहां पे आपको Ryzen 5000 के मोबाइल प्रोसेसर्स देखने को मिलेंगे। So well there is an increase in the number also. And मैंने जैसे आपको पहले ही बताया कि जो Ryzen 5000 series है 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है एंड यहाँ पे सिर्फ परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट्स नहीं है, आपका बैटरी बैकअप भी बहुत बढ़िया होने वाला है इस साल इन your notebooks. अगर हम कंपैरिजन की बात करें तो in comparison to Intel 11 generation core i seven one one eight five G seven, AMD ने कहा है कि इसका जो फ्लैगशिप प्रोसेसर है you series का which is Ryzen 7 5800U for the ultra thin laptops में जो यूज़ किया जाएगा वो 18% बेटर है कंटेंट क्रिएशन परफॉर्मेंस में, 44% बेटर है वीडियो एनकोडिंग परफॉर्मेंस में, 7% बेटर है ऑफिस एप्लीकेशन परफॉर्मेंस में एंड 39% बेटर है डिज़ाइन एंड विजुअलाइजेशन परफॉर्मेंस में। सो, अगर आप एक डिज़ाइनर हो अगर आप एक वीडियो कंटेंट क्रिएटर हो, अगर आप डे टू डे लाइफ में एक लैपटॉप परफॉर्मेंस प्रोडक्टिविटी एप्लीकेशंस के लिए यूज़ करना चाहते हो, in every case you are going to see a lot of difference in this particular year. And यहाँ पे मैं आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा कि जो Zen 3 architecture है उसका जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो है single threaded performance. Single threaded performance जो है वो बहुत ज़्यादा इंप्रूव होने वाली है when compare to Intel's processor. And मैं आपको सिंपल सी बात बताऊं तो जो, जो Ryzen 5000 सीरीज़ है, it is going to set a new bar. Best processors बन जाएंगे in the world for thin and lightweight notebooks, whether you are running general purpose productivity applications या आप CPU extensive task भी परफॉर्म करोगे। जैसे मैंने आपको पहले बताया, फोटो एडिटिंग करते हो, वीडियो रेंडरिंग करते हो, 3D design करते हो, एवरी केस में ये एक नया बेंचमार्क सेट करने वाले हैं। So be excited for this year. मैंने आपको बताया ही कि बैटरी बैकअप इंप्रूव होने वाला है। सो इन 2021 जिन भी आपको अल्ट्रा नोटबुक्स में आपको फाइव थाउजेंड सीरीज़ के प्रोसेसर्स मिलेंगे, so you will see a increase in battery backup. अगर एक जनरल इंस्टेंस बताऊं तो 17.5 आवर्स का आपको जनरल यूजेज का बैकअप मिलेगा इन प्रोसेसर से, एंड 21 आवर्स का you know video play back का बैकअप भी देखने को मिल जाएगा in different lab, depends on the variants obviously. And you know what is more interesting than everything else is कि जो आपका फ्लैगशिप you series का प्रोसेसर रहने वाला है which is Ryzen 7 5800U, <laughs> वो जिन भी अल्ट्रा नोटबुक्स में होगा उन अल्ट्रा नोटबुक्स में एक ऐसा प्रोसेसर है जिसमें 8 कोर्स और 16 थ्रेड्स हैं। Just imagine that your notebook containing a processor with 8 cores. You can imagine the performance, the multitasking, the multi programming and even the means everything जो भी आप परफॉर्म करना चाहो काफ़ी स्मूथ कर सकते हो, because in notebooks 8 cores make sense, means make a difference I guess. 8 cores 16 threads के साथ तो है एंड उसमें आपको क्लॉक स्पीड की फ्रीक्वेंसी 1.9 गीगाहर्ट्ज़ की मिलती है। मैं 5, uh, एंड 4.4 की आपको टर्बो फ्रीक्वेंसी मिलती है एंड 20 MB की cache memory. Just imagine that your notebook is having 20 MB cache. मतलब मैंने भी डिफरेंट नोटबुक्स यूज़ की हैं, 4 MB, 6 MB, इतना मैंने जनरली सुना है जो आज तक का पैटर्न रहता है। चलो 12 MB भी मैंने सुना होगा, but 20 MB cache in your thin and light weight notebooks. मैंने जैसे कि Zen 3 architecture का जिक्र किया ही है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे आपको एक मतलब थोड़ा सा स्ट्रेंज सी चीज़ बताऊँ, Ryzen 7 5800U and Ryzen 5 5600U, यही दो प्रोसेसर हैं you series में जो आपको Zen 3 architecture based मिलेंगे। लेकिन बाकी प्रोसेसर जैसे कि Ryzen 7 5700U, Ryzen 5 5500U and Ryzen 3 5300U, ये जो है लास्ट जनरेशन Zen 2 architecture पे ही बेस्ड रहेंगे। तो ऐसा नहीं है कि, अ, जो Zen 2 पे है उन पे इम्प्रूवमेंट नहीं है, उन पे भी इम्प्रूवमेंट है। मतलब अगर 5000 सीरीज़ के जो Zen 2 architecture based U series के प्रोसेसर्स हैं वो मल्टी कोर परफॉर्मेंस में 20 टू 30 परसेंट ज़्यादा इम्प्रूव्ड हैं परफॉर्मेंस के मामले में, अगर उनको कंपेयर किया जाए पिछले जनरेशन के 4000 सीरीज़ जो Zen 2 architecture based थे। तो यानी Zen 2 architecture के जो प्रोसेसर्स होंगे इस साल के, इसका मतलब ये नहीं है कि वो कमज़ोर होंगे, वो मल्टी थ्रेडेड परफॉर्मेंस में थोड़े से इंप्रूव हैं। जहाँ तक सिंगल थ्रेडेड परफॉर्मेंस की बात आती है तो जो Zen 3 architecture based Ryzen 5000U के प्रोसेसर्स होंगे वो 16 टू 80% इम्प्रूव्ड हैं compare to Zen 2 architecture. लेकिन अगर उनकी मल्टी कोर परफॉर्मेंस की बात करूं तो वहाँ पे वो इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट नहीं करेंगे। ये सारी चीज़ें तो आपने सुन ली है ना, ये काफ़ी मतलब रियलिस्टिक फिगर्स थे, but how it is going to make a difference? It is definitely going to make a difference, because अगर आप बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को देखो, बड़े बड़े ब्रांड्स को देखो, वो सारे light and thin weight notebooks he prefer करते हैं for their employees, for their you know workers. But वहाँ पे ज़्यादातर लैपटॉप्स क्या, मतलब मैं यही कहूँगा ना कि 99% में भी लैपटॉप्स ऐसे होते हैं जो Intel बेस्ड होते हैं। सो you can expect कि आने वाले टाइम में जो बड़ी बड़ी IT sectors हैं, बड़े बड़े बीपीओज हैं, बड़े बड़े IT sales हैं या बैंक्स हैं, वहाँ पे भी आपको AMD के लैपटॉप्स देखने को मिल सकते हैं। वेल, अगर ऐसा होता है तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है 2021 में। तो बस दोस्तों यही शेयर करना था आप लोगों के साथ। I hope आपके लिए इन्फॉर्मेशन नॉलेजेबल रही होगी। एंड अगर ऐसा हुआ है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, thanks for watching, thanks a lot.